हिंदुस्तान और से दंगल इड़ू चैनल में आप सभी का स्वागत हैं मैं हैं पूल से खर्दुवे और आज मैं एक नया वीडियो लेकर आया हूँ आप सभी लोग इस वीडियो में लाश्ट टक बने रहिए अभी जो बच्चे को देख रहे हैं ये मस्ती के मूड में हैं फूल इंज्वाइ कर रहा है वो भी घोडे के साथ जब एक बार कहा गया है कि जब एक बार घोडे से अगर दिल लग जाए तो किसी और नसा का लगत नहीं लगता है आप सभी लोग देख रहे हैं कि इतना छोटा बच्चा कितनी समझदारी से और इस बच्चे में कितना होसला है और ए बच्चा अलग अलग घोड़े पर दिखेगा और इस बच्चे का मैं पर्चे बता दूँ उत्तर परदेश और विहार का जाने माने सवार एजाज खान का इलड़का है जिसका नाम है नमाजिस जो इलाहबाद उत्तर परदेश का है और जो आप घोड़ा देख रहे हैं अलग अलग ए घोड़े अन्वर सभासत जी चान्दन लखनव उत्तर परदेश के घोड़े हैं और सभासत जी के पास लगभग आठ से दस घोड़े आज भी उनके करजाले पर मौझूद हैं और बच्चे को देखिए अलग अलग पोजीशन में कभी घोड़े पे खाड़ा होके तो कभी घोड़ा दवड़ाता हुआ तो कभी पंधे घोड़े के पीट पर आप सभी को इस वीडियो में दिख जाएगा और मैं इस बच्चे के हौसले से ताजुब हूँ कि इतना छुटा बच्चा कि इस तरीके से अलग अलग घोड़े पर बैठ के सवारी कर रहा है और मुझे लगता है कि कहीं न कहीं भविश्चे में सवार इजाज खान को भी इमात दे सकता है आप सभी लोग को एप वीडियो कैसा लगा बहुत हीं क्यूट और प्यारा बच्चा है और इंज्वाए करने के लिए ही गर्मी की छुटियों में इंज्वाए करने के लिए ही अपने घर इलहाब अधुतर परदेश से लखना हो गया है और फूल इंज्वाए कर भी रहा ह मैं उपर वाले से कामना करता हूं कि इस बच्चे का भविश्च अच्छा रहे हुआ हर बच्चे को कुछ ना कुछ ख्वाइस होता है इस बच्चे का क्वाइस है गोड़े का राइटिंग करना आप सब कोई वीडियो कैसा लगा कमेंट जरूर कीजिएगा इस बच्चे के लिए इस बच्चे के हौसले के लिए बहुत ही क्यूट और प्यारा बच्चा है और सबार एजाज खान का लड़का है और जो घोड़े देख रहे हैं एस अनुवर सभासा जी चानल लखनव के घोड़े है इस वीडियो आप सभी को कैसा लगा फिर मैं मिलता हूँ आगे नया वीडियो लेकर आप सभी लोग मेरे चैनल के साथ बने रही अपडेट रहे वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद